प्यारे कामारों मुकालुफीन बोलते अग्बर अद्दीन अवे इसी पर जो लो रहने खातिला नो हमला किया था इनका ऐसा हुआ फुला हुआ प्यारे मैं कोई प्राक्टिसिंग बेरिस्टर नहीं हुआ थोड़ा कुँचन कुँचन ला मेरे को भी आता है थोड़ा आता है मेरे को मैं ये भी जानता हूँ कि बी जे पी के एक एम अलसी है वो बड़े उन लगों के खरीब है बड़ी महबत करे बड़ी शफखत के मजाहरे करे मैं जानता हूँ तुम भी जानते हैं मैं किसका खिकर कर रहा हूँ तुम ये मत संजो कि तुम क्या कर रहे मुझे नहीं मालूम मैं सब कुछ जानता हूँ और अलहम्दुल्लह अलह सुमाऑनाँ थाला असाई नितिजाम करके रखा आहाए कि अल्लाग मुक्तले जराय को हमको इत्ला पहुंचा देता हू betting हमको मालूम है इनके बैबरे दावे उन-ईस में ऐसा करेंगे उन-ईस में वो करेंगे क्या करेंगे उन-ईस में आप क्या करते हैं 19 में आप बोलो मेरे को ठीक है 19 में आना है ना तो तुम पूरे एक हो जा No receapp के साम पूरे एक होटे विखाबला करें इन्शाललह घ्राला मैं तयार हूं तुम से मिखाबला करने के लिए पूरे एक जगा जना हो जाओ जितने खातिल हैं जितने रोडी सीटर हैं जितने लोगों पर जिल्म करने वाले पूरे खिल्म करने वाले एक जगा जना हो जाओ कि यजीद के पर्जम परेज़ना हो जाए मैं हुपाइट के नाम लेकर तुम से मुकाबला करने तैयाद आल ही में सोशल मीडिया की जडिये मैंने एक न्यूस पड़ी थी और देखा था कि हैधराबाद के जो पार्लिमेंट मेंबर है असा दिन वाई सी इनका बयान था एक जलसे में के बीजेपी के एक मिलसी उनके जो भाई अक्बर अधिन वाईसी पर कातिल लाना हमला हुआ था उनसे मिलना जुना जा रही है और मिल रहे हैं कि उसको दो नहीं कहा था मैं उनसे पूसा चाहता हूँ कि आपको इसका इसकी जानकारी या इसकी खबर आपको किसने दी है पहली बात ये बेवुन्याद है ये जूटा इंजाम है वैसे ये बात इसके फैला ही जा रही है कि बताने के लिए कि मजलिस के जो भी उनके विरोध है उनके साथ भारती अन्ता पार्टी मिंगल रही है ऐसा उनका कहना है ये बात गलत है सरासा गलत है मैं उनको दावा करता हूँ कि इस बात को आपके पास कोई थबूत है तो सामने रखी है वैसे ही आज हमारे साथ ओर सीडिक के कई मिसल्मा भाई हमारे साथ बीजे पी जान आने के दयर है अगर जरूत पड़ा बीजे पी को अगर पहलों जीसे लोग में हमारे पास आना चाहते है तो हम उनको ज्रूर्ब करेंगे वो बात अलग है लेकिन उनको मजलिस से लड़ने के लिए मजलिस को कल हराने के लिए मैं किसी के पास हम किसी के बास जाएंगे नहीं हलांकि लोग हमारे पास आ रहे हैं क्योंकि आज मोदी जी की सरकार पर आज मुसलमानों का भरोसा बढ़ रहा है इसलिए आज असवदीन OECG ने जो बयान दिया था उन्हों डर कर दिया था उन्होंने भारत्य जनता पार्टी आने वाले दिनों में मजबूत बन रही है और M.A.M. के गड़ को भी आज वो लोग गड़ को भी हम उस पर डेरा डाल रहे हैं इस डर से उन्होंने इस यह बयान निशाना मुझ पर साधा गया था और मैं उसे पूचा चाहता हूं कि आपके पास क्या सबूत है कि कातिलाना हमले करने वाले से मेरा मिलना जुन्हा है हालां कि उनका जो खेस लड़ा जा था वो मैंने नहीं लड़ा किसी और वकी ने लड़ा था उनसे कभी सब मिला नहीं उसका चेहरा मेरे नास से देखा भी नहीं लेकिन आपके बोलने के बाद मैं ये कहना चाहता हूँ कि हाँ हमारे तरवाजे खुले हैं हमसे कोई भी मिल सकते हैं जुजरी जी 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 एकि असुदी जीन हवेशी साथ ने आप पे किस बिना पर जो है ये इल्जाम आयत किया जाते हैं तो इस दर्से उन्होंने पहले ये बात किया कि जो उनके भाई को कातिराना हमना किया है उसे मिलना चाहते हैं या इसलिए कि भारते जन्ता पाटिया ओल सीटी में बहुत बढ़ रही है काम ज्यादा चल रहा है और सीटी में साथ MLA की जगा वो साथ नहीं जीत सक हैं या ट्रीशास के एसे क्या अच्छे रिलेशन होने के वेज़से क्या आप ट्रीट के लिए यह उन्होंने आपका नाम लिया है या फिर कुछ और बात है सब हमारे ट्री थिलीए नका यह जो ंघ्जते हूं किba सबसाओं कि ने मेरे विचार से अलग विचार था उनके विचार से मेरा अलग विचार विचार था और Muslim Reservation की इस्यव में मैंने बात किया था वो भी बात किये थे उस समय पिए हमारे दोने के बीच में जो विवाद था जो विचार अलग अलग थे हमने वहां पर प्रखट किया है तो इससे उनसे मेरा संभन है कि अच्छा नहीं है इसलिए वह मेरे बढ़ाने के लिए वह खुद का टी रर्बाद करने के लिए मेरा नाम लिए जाते हैं लोगों को बढ़काते हैं यह बात ऐसे लोगों से हमारा कोई संबन नहीं होता है हालंकि हम उनका विरोध करते हैं करते रहेंगे और जंदा से भी यह अपील करते हैं कि आप मैं छोड़ो बीजेपी के साथ आओ और आप देखिए आपके जिंदगी में कैसा बदलाव आएगा नुक्सान और फैदा का सवाल यहां नहीं है नुक्सान जो है आज हैद्रबाद सहर से निकल कर देश के अलग अलग जगा भी जाने की कोशिश कर रही है और वह भी भारदेर्टा पाटी उसका विरोध करती है आज नांदेर में हो मंबे में हो कहीं भी हो भातिया पाटी के खिलाव उन्होंने आज लड़ा लड़ी थी और हमारी किरान वॉने वनोने बैंदा था और इसलिए उनके बैन से अज हमारे हमको कुछ फायदा नहीं होता है हालांकि वा, उनका नुकसान यह होता है कि देश में皆さん को भड़कर जाता है और हम ऐसा नहीं होना चाहते हैं तो इसलिए फायदा दिसको होता यह बात नहीं है लेकिन मैं इतना जुरू कर सकता हूँ कि M.I.M. के बयान बाजी से या उनके जो इरादे से मसल्मान भाईों को इनुक्सान पहुच रहा है ये फिरा मेरा मानना है क्योंकि M.I.M. बॉंबे में गई बॉंबे में बीजे पी की हुकुमत आई यूपी गए यूपी के जो है वहाँ पे बीजे पी की हुकुमत कभी नहीं आई थी लेकिन इसके बारे में आपका क्या करना है क्योंकि फाइदा तो बीजे पी के हुआ जहां इनोंने आपके खिलाफ जो बैानात दिये वहां के लोग वहां के मसलमान भाई और भेर्ट जो है मैं मैं को विश्वास नहीं किये थे इसलिए उनके बयान बाजिस से वो उनके सहमत नहीं थे इसलिए भारती जन्दापार्टी की तरफ आए है और हाइदराबाद में बैसा होने वाला है मैं ये पूरा मैं आपको लिख करेता हूँ जहां भी मज़िश आज खड़ेगी और जहां भी मज़िश भारती इंदापाटी के विरोत करेगी वहां के मुसल्मान भाई भी बीजेपी के साथ रहेंगे क्योंकि हमारा यही मानना है यही कहना है कि सबका साथ सबका विकास तैंक यूज़ से